StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
धर्म क्या है? ये प्रश्न प्रायः हमारे मन में आता है। कई बार ये क्वेश्चन हमें परेशान कर देता है। कुछ कहते हैं कि धर्म ये है, कोई कहता है धर्म वो है। तो फिर अगर सबकी राय धर्म पर अलग-अलग है तो धर्म अपने आप में क्या है? धर्म का कोई अपना तो एब्सोल्यूट ट्रुथ होगा, कोई तो ऐसा परम सत्य होगा जो हमें ये बताएगा कि धर्म क्या है। क्योंकि अलग-अलग धर्मों की अगर सुनते हैं तो सभी धर्म जो है वो अपना अलग-अलग बताते हैं कि धर्म क्या है। हिंदू धर्म में अगर शास्त्रों की बात करते हैं तो वो धर्म का मतलब बताते हैं राइटियसनेस, यानी कि जो सही है वही धर्म है, पुरुषार्थ ही धर्म है, पुरुषार्थ में ही धर्म आता है। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, यानी कि ये चार चरण हैं जो व्यक्ति को करने होते हैं अपनी ड्यूटीज़ के फॉर्म में, अपने कर्तव्यों के फॉर्म में, जिसमें धर्म भी आता है। दूसरे धर्मों की अगर हम बात करते हैं तो सभी धर्म जो हैं, हमारे भारत, भारत में कई सारे धर्म हैं और सभी धर्म आपस में मिलजुल कर रहते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद भी अगर हम धर्म को समझना चाहते हैं कि धर्म अपने आप में क्या है, तो वो हमें कैसे पता चलेगा? कौन बताएगा कि धर्म क्या है? धर्म की बहुत सारी परिभाषाएं हैं, धर्म के बहुत सारे व्याख्याएं हैं, अलग-अलग लोग उसको अलग-अलग तरीके से धर्म की व्याख्या करते हैं। तो फिर मैं अगर ये जानना चाहूँ कि धर्म अपने आप में क्या है, तो ये मुझे कैसे पता चलेगा, कौन बताएगा? यदि मैं ईश्वर में विश्वास करता हूँ तो क्या मैं धार्मिक हूँ? यदि मैं ईश्वर में विश्वास नहीं करता, क्या मैं फिर भी धार्मिक हो सकता हूँ? या ईश्वर का धर्म से कोई संबंध ही नहीं है, या फिर नैतिकता को ही धर्म कहा जाता है? यदि मैं नीतिपूर्ण व्यवहार करता हूँ तो मैं धार्मिक हूँ, और अगर मैं नीतिपूर्ण व्यवहार नहीं करता हूँ तो मैं धार्मिक नहीं हूँ, मैं अधार्मिक हूँ। अगर मैं नास्तिक हूँ तो मैं अधार्मिक हूँ, या फिर मैं नीतिपूर्ण व्यवहार नहीं करता हूँ तो मैं अधार्मिक हूँ। कौन सी ऐसी शर्त है जो मुझे अधार्मिक बनाती है और कौन सी वो शर्तें हैं जिनसे मैं धार्मिक बन जाता हूँ? धर्म के वो कौन से एसेंशियल एलिमेंट्स हैं, वो कौन से ज़रूरी आवश्यक गुण हैं जिसके कारण धर्म धर्म कहलाता है? इन सभी की चर्चा आज हम करने वाले हैं इस सेशन में, क्योंकि धर्म की बात जब भी आती है तो सभी लोग अपनी अपनी राय जो है वो अलग-अलग देते हैं, बड़ी-बड़ी बहस चलती है, लंबी-लंबी डिबेट हो जाती हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि धर्म क्या है इसके किसी हम एब्सोल्यूट ट्रुथ तक नहीं पहुंच पाते।
किसी परम सत्य तक नहीं पहुंच पाते, किसी ऐसी ऑब्जेक्टिव डेफिनेशन तक नहीं पहुंच पाते कि जिससे हमें ये पता चल जाए कि धर्म क्या है और मैं उसी को धारण कर लूं। हिंदू धर्म में कहा जाता है कि धर्म वो है जिसको आप धारण करते हैं। तो धारण करने का क्या मतलब है? अगर मैं अपने व्यवहार में ये धारण करता हूं कि मैं एक नैतिक व्यक्ति बनूंगा, मैं नीति को धारण करता हूं, तो क्या मैं धार्मिक बन जाता हूं? भले ही मैं ईश्वर में विश्वास नहीं करता, या फिर मुझे ईश्वर को धारण करना होगा, या फिर ईश्वर के साथ में मुझे तादाद में बिठाना होगा, उस पर मुझे विश्वास करना होगा, उसके साथ में मुझे संबंध स्थापित करना होगा, उस पर मुझे श्रद्धा रखनी होगी, तब मैं धार्मिक कहलाऊंगा। ऐसे कौन से गुण हैं धर्म के जिससे धर्म को धर्म कहा जाता है? तो वो क्या शर्तें हैं जिससे कि मैं धार्मिक बन जाऊं? तो इसी को आज हम समझने वाले हैं। मेरा नाम है Saurabh Gupta and I teach philosophy optional live on StudyIQ IAS। तो StudyIQ IAS पे फिलोसफी का लाइव बैच स्टार्ट होने वाला है 20 जुलाई से, जिसमें हम फिलोसफी को पढ़ने वाले हैं, जो कि 20 जुलाई को स्टार्ट हो जाएगा और जिसकी फीस है 20,499। लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं एस जी लाइव तो ये आपको पड़ता है 15,999 में, जिसमें आपको स्टडी मटेरियल के साथ साथ टेस्ट सीरीज भी दी जाती है और इसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को भी डिस्कस करते हैं। तो ये तो बात हो गई Philosophy Optional के लाइव बैच की। और अब हम बात करते हैं अपने टॉपिक की, जिस पे हम वापस आते हैं, जो कि है हमारा धर्म। अगर हम बात करते हैं धर्म की, तो धर्म में कौन से वो एसेंशियल एलिमेंट्स हैं जिसके कारण धर्म को धर्म कहा जाता है, एक बार इसको हम समझ लेते हैं। सबसे पहला जो एसेंशियल एलिमेंट है दैट इज कॉग्निटिव। कॉग्निटिव का मतलब होता है संज्ञानात्मक। संज्ञानात्मक जो पक्ष है इसका, वो ये कहता है कि we should have the knowledge of God. अगर हमें ईश्वर का ज्ञान है कि ईश्वर क्या है और ईश्वर कौन है और ईश्वर कैसा है, अगर हमें इसका ज्ञान है तो हम धार्मिक कहलाते हैं, तो हम धार्मिक कहलाए जा सकते हैं अगर हम ईश्वर के बारे में कुछ भी ज्ञान रखते हैं कि ईश्वर कौन है, क्या है और कैसा है। दूसरा एलिमेंट जो होता है वो होता है इमोशनल। इमोशनल का मतलब है संवेगात्मक या फिर भावात्मक। ये पक्ष भी धर्म में होना चाहिए। अगर भावात्मक पक्ष होगा धर्म में तो इसका मतलब क्या है कि ईश्वर के साथ हमारा प्रेम होगा, हमारा प्रेम होगा, लव होगा, हमारा फेथ यानी कि हमारी श्रद्धा होगी ईश्वर में, और हमारा डिपेंडेंस ऑन गॉड होगा, यानी कि हम ईश्वर के ऊपर आश्रित हैं ऐसा हम मानते हैं जब ईश्वर में हम विश्वास रखते हैं। तीसरा जो एलिमेंट है दैट इज फंक्शनल, यानी कि क्रियात्मक पक्ष भी होता है। धर्म में कुछ ना कुछ क्रियात्मक पक्ष भी होता है। Some functional element is also there. Functional element का मतलब यह है कि सभी धर्म अपनी कुछ ना कुछ रिलीजियस प्रैक्टिसेस करते हैं, धार्मिक क्रियाकलाप करते हैं, जिसको हम फंक्शनल एस्पेक्ट में रखते हैं। ठीक है, तो वो क्या होता है जिससे कि उन क्रियाकलापों के द्वारा, उन फंक्शंस के थ्रू वो क्या करते हैं, वो ईश्वर के साथ में अपना संबंध स्थापित करते हैं।
They establish their relation with God. तो ये तीन एसेंशियल एलिमेंट्स होते हैं धर्म में, जिसके कारण धर्म को धर्म कहा जाता है। तो अगर मैं अपने व्यवहार में इन तीन गुणों को अंगीकृत करता हूं, अगर इन तीन एलिमेंट्स को लेके आ जाता हूं, तो मुझे धार्मिक कहा जाएगा। पहला यह है कि मेरा कॉग्निटिव एस्पेक्ट होना चाहिए, यानी कि मुझे ईश्वर के बारे में ज्ञान होना चाहिए, ईश्वर कौन है, क्या है, कैसा है, पहला ये होना चाहिए। और दूसरा, मुझे ईश्वर से प्रेम होना चाहिए, उसके साथ मुझे, उसके ऊपर मुझे श्रद्धा होनी चाहिए और मेरी डिपेंडेंसी भी मैं ईश्वर के ऊपर ही मानता हूँ, कोई और नहीं हो सकता जिसके ऊपर मैं डिपेंडेंट हूँ। अगर मेरा ऐसा विश्वास है तो दूसरा वाला एस्पेक्ट यानी कि इमोशनल एस्पेक्ट भी मैं फुलफिल करता हूँ धर्म, धार्मिक होने का। और अगर मैं तीसरी बात करता हूँ आगे फंक्शनल की, तो ये क्या है, मेरा क्रियात्मक पक्ष है। मेरा क्रियात्मक पक्ष मुझसे ये कहता है कि मैं ईश्वर के साथ में धर्म, ईश्वर के साथ में संबंध स्थापित करने के लिए कुछ ना कुछ ईश्वर के साथ में कुछ ना कुछ क्रियाकलाप करूं, कुछ ना कुछ ऐसी रिलीजियस प्रैक्टिसेस भी करूं जिससे कि मुझे धार्मिक कहा जाए। तो अगर मैं ये तीन शर्तें पूरी करता हूं तो मैं धार्मिक कहलाता हूं और यही धर्म है। अब हिंदू धर्म में अगर हम बात करते हैं हमारे भारत में, तो जो मेजॉरिटी है लोगों की वो हिंदू धर्म को धारण किए हुए हैं। तो अगर हिंदू धर्म के फॉलोअर्स हमारे देश में काफ़ी ज़्यादा हैं तो सबसे पहले हम हिंदू धर्म को ही समझ लेते हैं, क्योंकि हिंदू धर्म की काफ़ी चर्चा होती है, क्योंकि चर्चा करने वाले ज़्यादा हैं। तो अगर हम बात करते हैं हिंदू धर्म की, अगर हम Hinduism की बात करते हैं तो Hinduism को, हिंदू जो धर्म है उसको सनातन धर्म भी कहा जाता है। हम एक बार दोनों को समझेंगे। तो पहले अगर हम हिंदू धर्म को समझते हैं तो हिंदू धर्म क्या कहता है। हिंदू धर्म को जोड़ा जाता है मनुस्मृति से, क्योंकि ये कहा जाता है हिंदू धर्म में कि सबसे पहला जो मनुष्य था, पहला हिंदू व्यक्ति था कोई, तो वो मनु था। वो कौन थे? वो मनु थे। अगर पहले सबसे धार्मिक व्यक्ति, सबसे पहले हिंदू अगर मनु थे, तो फिर मनु के लिए हिंदू धर्म क्या है, धर्म के क्या लक्षण हैं, किसके कारण धर्म को धर्म कहा जाता है। तो ये कहते हैं कि धृति क्षमा दमोस्तेयम शौचमिंद्रिय निग्रह धीर विद्या सत्यम क्रोधो दशकम धर्म लक्षणम। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है patience, forgiveness, constant discrimination, non stealing, purity, control of senses, righteous action, knowledge, truth and giving up anger. यानी कि अगर हम बात करते हैं पेशेंस की, तो हमें क्या होना चाहिए? हमें हमारे अंदर धैर्य होना चाहिए, फॉरगिवनेस होनी चाहिए, हम क्षमा करने योग्य हों, हमारे अंदर क्षमा का गुण होना चाहिए, हमारे अंदर कांस्टेंट डिस्क्रिमिनेशन का गुण होना चाहिए, नॉन स्टीलिंग होनी चाहिए कि हमें चोरी नहीं करनी है, ठीक है। नेक्स्ट, प्यूरिटी, शुद्धता का गुण हमारे अंदर होना चाहिए। और शुद्धता का मतलब शारीरिक शुद्धता नहीं है, शुद्धता का मतलब है मानसिक शुद्धता, जिसमें आपके विचार शुद्ध हैं, आत्मा आपकी शुद्ध है, आत्मिक शुद्धता की बात करते हैं। कंट्रोल ऑफ सेंसेस की बात करते हैं, इंद्रियों पर आपका वश होना चाहिए। आप आके ये बात करते हैं राइटियस एक्शन, यानी कि आप धर्म का पालन करते हो, यानी कि आप सही एक्शंस ही करते हो, जिसको सही माना गया है समाज में, जिसको राइट माना गया है, और जिसको एथिकल यानी कि मॉरल माना गया है, जिसको वैल्यूएबल माना गया है, जिसके थ्रू ये पता चलता है कि आपके अंदर वैल्यूज हैं, हमें ऐसे काम करने हैं। नॉलेज यानी कि हमारे अंदर ज्ञान होना चाहिए, हमें सत्य का पालन करना है, हमें सत्य का पालन करना है। एंड गिविंग अप एंगर, और हमें, हमें क्या करना है, क्रोध का, क्रोध को गिव अप करना है, यानी कि एंगर को हमें गिव अप करना है, यानी कि हमें जो क्रोध है उसको छोड़ना है, क्रोध का त्याग करना है। तो ये जो दस लक्षण हैं, these are the ten indications of dharma. यही धर्म के दस लक्षण बताए गए हैं मनुस्मृति में। मनुस्मृति ऐसा कहते हैं कि जिस व्यक्ति के अंदर ये दस लक्षण हैं उसको धार्मिक कहा जा सकता है, बल्कि वही धार्मिक है। आगे अगर हम बात करते हैं सनातन धर्म की, तो सनातन धर्म क्या कहता है? सनातन धर्म कहता है dharma is a Sanskrit word that encompasses a wide range of concepts including duty, righteousness. ठीक है, ये ड्यूटी की बात करते हैं, ये ड्यूटी की बात करते हैं। ड्यूटी का मतलब क्या है? कर्तव्य, अपने कर्तव्य का निर्वाह करें राइटियसनेस के साथ में, यानी कि सही क्या है और गलत क्या है इसको सोच के। कॉस्मिक ऑर्डर है ये, ब्रह्मांड में जो ऑर्डर बना पड़ा है वो धर्म है। ठीक है, moral and ethical principles and the inherent nature और एसेंस ऑफ थिंग्स, यानी कि जो चीजों का जो इनहेरेंट नेचर है, चीजों का भी और हमारा भी, वो सभी मिलके धर्म बनता है, वो सभी मिलके धर्म बनता है। It can be seen as a moral and ethical framework that guides individuals to live in harmony with cosmic laws. ये सिखाता है मानव को कि आप प्रकृति के साथ में जो प्राकृतिक गुण हैं और आपके खुद के गुण हैं उनके साथ में आप सामंजस्य कैसे स्थापित करें, आपको उनके साथ में सामंजस्य स्थापित करना है। और यही कारण है कि सनातन धर्म में जो पशु पशु पक्षी हैं, प्राकृतिक चीजें हैं, पेड़ पहाड़ नदी झरना पानी, सभी को पूजा जाता है, क्योंकि सभी का जो नेचर है और हमारा नेचर है, हमें उसके साथ में क्या करना है, सामंजस्य स्थापित करना है, इसीलिए सबके सम्मान की बात करते हैं। आगे बात करते हैं जो कॉस्मिक लॉज हैं, सोसाइटल नॉर्म्स हैं और जो उनके खुद के ट्रू नेचर हैं, उनके आधार पर, उनके आधार पर हमें प्रकृति के साथ में तादात्म्य स्थापित करना, यही सनातन धर्म है। आगे ये क्या कहते हैं, in context of Sanatan Dharma, dharma can be understood as the inherent duties धर्म का क्या मतलब है? इनहेरेंट ड्यूटीज, आपके अंतर्निहित जो कर्तव्य हैं जिनको लेकर आप पैदा होते हैं, ठीक है। And responsibilities that individuals have based on their social roles and stages of life, जिसको वो सोशल रोल्स के रूप में क्या करता है, उसका निर्वहन करता है। सोसाइटी में उसका जो खुद का रोल है उसको वो प्ले करता है, जैसा कि वर्ण आश्रम में बताया गया है। वर्ण आश्रम का मतलब क्या है? वर्ण व्यवस्था। वर्ण व्यवस्था में जो चार वर्ण दिए गए हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, सभी के कुछ ना कुछ धर्म बताए गए हैं, यानी कि सभी के कुछ ना कुछ ड्यूटीज बताई गई हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बताई गई हैं। सभी अगर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फॉलो करते हैं तो वो धर्म है। It includes fulfilling one's duties and obligations towards family, society and the world while upholding moral and ethical principles. यानी कि जो भी व्यक्ति का जो भी कार्य है अगर वो उसको करता है, जैसा कि गीता में भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा है कि कर्म ही धर्म है। अगर आप अपना कर्म पूरे मन से करते हैं, मन वचन और कर्म से करते हैं, तो वही धर्म है। धर्म के लिए आपको अलग से कुछ पूजा पाठ करने की आवश्यकता नहीं है। आप अपने कर्म पर ही ध्यान दें। आपकी जो एथिकल ड्यूटीज हैं और आपकी जो सोसाइटी में जो ड्यूटीज हैं जिसका निर्धारण धर्म करता है, उन सभी ड्यूटीज का आप पालन करें, उन सभी कर्तव्यों का आप पालन करें, तो वही धर्म है। और जिसके लिए आपको क्या करना है, जिसके लिए आपको मॉरल बने रहना है, एथिकल प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए अपनी ड्यूटीज को निभाना है। ऐसा नहीं कि आप अपनी ड्यूटी को निभाने के लिए झूठ का सहारा ले रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, अपराध कर रहे हैं। इस तरीके की चीजें अगर आप करते हैं तो आप धार्मिक नहीं हैं। अपने कर्म का निर्वहन तो करना है, लेकिन पूरी एथिकल कोड्स के साथ में, मॉरल वैल्यूज के साथ में अगर आप ऐसा करते हैं तभी आप धार्मिक हैं। ऐसा सनातन धर्म में कहा गया है। आगे बात करते हैं गौतम ऋषि क्या कहते हैं। अगर हम भारतीय दर्शन की बात करते हैं तो भारतीय दर्शन में गौतम ऋषि का नाम काफी उल्लेखनीय है। तो गौतम ऋषि क्या कहते हैं, ये तो अभ्युदय निश्रेयस सिद्धि सा धर्म, यानी कि जिससे आपका अभ्युदय होता है और जिससे आपका निश्रेयस होता है वही धर्म है। जिसमें आपका अभ्युदय होता है, जिसमें आपका निश्रेयस होता है, वही धर्म है। अब अभ्युदय का मतलब क्या है? The work by which one attains Abhyuday means सुख, यानी कि जिससे आपको सुख की प्राप्ति हो वही धर्म है। और आगे ये क्या कहते हैं, एंड निश्रेयस, आत्मिक मुक्ति, यानी कि ऐसे काम जिससे आपको सुख की भी प्राप्ति हो, आत्मिक मुक्ति भी मिले और पर, जिसमें आपको परम गति भी मिलती है, तो वो क्या है? वो धर्म है। धर्म का अर्थ जो है वो गौतम ऋषि क्या निकालते हैं कि जिससे आपको सुख की प्राप्ति होती है, जिससे आपको आत्मिक सुख मिलता है और जिसपे आपको परम गति प्राप्त होती है, वही धर्म है। अगर हम बात करते हैं वात्सायन की, तो वात्सायन क्या कहते हैं इस पे? Vatsyayan has clarified dharma by comparing dharma and adharma. ठीक है, धर्म को आप अधर्म से कंपेयर करके समझ सकते हैं। जैसे सच को आप झूठ से कंपेयर करते हैं तब आप समझते हैं कि सच क्या होता है और झूठ क्या होता है। तो ये आगे कहते हैं, वात्सायन कहते हैं कि for a human religion is मनसा वाचा कर्मा, यानी कि मन और वचन और कर्म से जिसको धारण किया जाए वही धर्म है। मनसा वाचा कर्मा, यानी कि मन वचन और कर्म से जिसको धारण किया जाए वो धर्म है। It is not only related to actions और deeds but also related to religious thinking and speech, यानी कि ये सिर्फ कर्म के ऊपर आधारित नहीं होता। ठीक है, it is not related to actions और डीड्स, यानी कि जो चीजें आप करते हैं अच्छी या बुरी उससे द-, उससे संबंध नहीं होता, बल्कि ये रिलीजियस थिंकिंग और स्पीच से भी इसका संबंध होता है कि आपके जो विचार हैं वो धार्मिक हैं या नहीं है, आपकी थिंकिंग रिलीजियस है या नहीं है, आपकी जो स्पीच है वो रिलीजियस है या नहीं है। यानी कि कर्म ही नहीं बल्कि मन और वचन से भी आप धर्म का अंगीकरण करते हैं, तभी आप धार्मिक कहलाते हैं। अब हम आ-, आगे अगर हम बात करते हैं Jainism की, तो Jainism भी भारत में काफी लोगों ने अपनाया है। तो एक बार देखते हैं कि Jainism में धर्म का क्या अर्थ है। According to Jainism religion is a way of life. इनके हिसाब से religion का मतलब है वे ऑफ लाइफ, यानी कि जीवन जीने का जो तरीका है वो क्या है, वो धर्म है। जीवन जीने का तरीका जो है वो धर्म है। That that encompasses spiritual beliefs, जिसमें आपके स्पिरिचुअल beliefs भी आते हैं, आपके आध्यात्मिक जो विश्वास हैं वो आते हैं, एथिकल प्रिंसिपल्स आते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है, इस पर जो प्रिंसिपल्स हैं, जो सिद्धांत हैं वो आते हैं। And practices aimed at attaining liberation, और ऐसी प्रैक्टिसेस आती हैं जो लिबरेशन को अटेन करने में आपकी हेल्प करती हैं। लिबरेशन का मतलब क्या है? लिबरेशन का मतलब है यहां पर मोक्ष, मुक्ति, कैवल्य। उसकी प्राप्ति में जो भी एक्शंस आते हैं वो सारे धार्मिक एक्शंस कहलाएंगे। आगे ये कहते हैं from the cycle of birth and death, यानी कि लिबरेशन किससे चाहिए होगा, क्योंकि हमारे जो कार्मिक एक्शंस होते हैं, हम जो इस संसार में बंधे पड़े हैं, इस संसार में बंधे पड़े हैं हम अपने कर्मों के बंधन से, हमारा जो कर्म का बंधन है वो हमें इस संसार में बार-बार लेकर आता है। राग और द्वेष, या राग का मतलब है, होता है अटैचमेंट, यानी कि चीजों से जो हमारा अटैचमेंट है, इस जगत से, भौतिक जगत से जो हमारा अटैचमेंट है, वो अटैचमेंट हमें बार-बार इस जगत में लेके आता है, जिससे हम लाइफ और बर्थ के जो चक्र है, यानी कि जो साइकिल है डेथ और लाइफ का, उसमें हम बंध जाते हैं, बार-बार जन्म लेते हैं, बार-बार हम मरते हैं। तो इस जन्म, इस चक्र से मुक्ति को ही क्या कहा गया है, इस चक्र से मुक्ति को ही मोक्ष कहा गया है, लिबरेशन कहा गया है Jainism में। तो ऐसे मोक्ष की प्राप्ति के लिए जो कुछ भी एक्शंस आप करते हैं वो सारे एक्शंस जो हैं वो आपके धार्मिक एक्शंस कहलाएंगे, और यही धर्म है Jainism के लिए। आगे ये कहते हैं Jainism is an ancient Indian religion that emphasizes non violence. ये अहिंसा की बात करते हैं, ये कभी भी हिंसक नहीं होते, ये नो, ये नॉन वायलेंस को हमेशा से प्रमोट करते हैं, अहिंसा, ठीक है। ट्रुथफुलनेस यानी कि सत्य को ये बढ़ावा देते हैं, नॉन स्टीलिंग कि आपको अस्तेय यानी कि आपको चोरी नहीं करनी है, ठीक है। सेलिबेसी यानी कि ब्रह्मचर्य का पालन आपको करना है, एंड नॉन अटैचमेंट यानी कि आपको अपरिग्रह यानी कि चीजों से आपको अटैचमेंट नहीं रखना है। क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है ना, अगर हम बात करते हैं इस जन्म मरण के बंधन की, तो जन्म मरण का बंधन का जो कारण है ना, वो अटैचमेंट ही है। जब हमें चीजों से अटैचमेंट होता है तो वो अटैचमेंट ही होता है जो हमें इस संसार में दोबारा लेके आता है, जिससे हमें मोक्ष मिल नहीं पाता। तो अगर हम उस अटैचमेंट को छोड़ देंगे तो हम क्या करेंगे, कर्म के सभी बंधनों को तोड़ देंगे। तो इससे हमें क्या मिल जाएगा, इससे हमें मोक्ष मिल जाएगा। उस मोक्ष को पाना ही धर्म है, ऐसा Jainism में कहा गया है। आगे अगर हम बात करते हैं Buddhism की, तो Buddhism में धर्म क्या है? अगर हम बात करते हैं Buddhism की, तो Buddhism में धर्म क्या है? बुद्ध धर्म को क्या कहते हैं कि धर्म क्या है? In Buddhism religion is understood as spiritual path और a way of life that aims to alleviate suffering and attain enlightenment. यानी कि ये कहते हैं कि जो, जो जीवन है ना, वो दुखमय है, और जीवन में जो दुख है उन दुखों से बचने का जो कारण है, बचने का जो रास्ता है, वो रास्ता धर्म है। अगर आप धर्म का अंगीकरण करते हैं तो आप क्या करते हैं, आप उन दुखों से बच सकते हैं, और जिससे आपको क्या मिलेगा, जिससे आपको बोधि मिल जाएगी, यानी कि आपको एनलाइटमेंट मिल जाएगा। यहाँ पे एनलाइटमेंट को क्या बोलते हैं, ये बोधि बोलते हैं, ठीक है। तो जिसको बोधि प्राप्त हो गई यानी कि वो बुद्ध बन गया, और जो बुद्ध बन गया वो मुक्त हो गया, और मुक्त किससे हो गया, जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो गया। तो जो Jainism है और Buddhism है, उनके जो मोक्ष के जो कॉन्सेप्ट हैं वो सिमिलर हैं, ऑलमोस्ट सिमिलर हैं, ठीक है। At its core, Buddhism teaches are the four noble truths which recognize the existence of suffering, the origin of suffering, craving and attachment and the cessation of suffering, यानी कि निर्वाण। यानी कि वो चार दुखों की बात करते हैं, चार आर्य सत्यों की बात करते हैं। पहला क्या है कि पहला ये कहते हैं कि दुख है, दूसरा ये कहते हैं कि दुख का कारण है, और कारण क्या है? कारण है उसका क्रेविंग और अटैचमेंट, कि हमें चीजों के लिए क्रेविंग होती है और उनसे हमें हमारा अटैचमेंट होता है, इस, इसी को उन्होंने दुख का कारण बताया गया है, ठीक है। और तीसरा क्या है आर्य सत्य कि सेसेशन ऑफ सफरिंग, यानी कि जो दुख है उनका कारण है तो उनका निवारण भी है, ये ती, तीसरा आर्य सत्य है। और चौथा आर्य सत्य ये है कि जो उसका निवारण है वो एट फोल्ड पाथ है, जो ये बताते हैं, ठीक है। यानी कि जिससे आपको क्या मिलेगा, जिससे आपको मोक्ष मिल जाएगा, यानी कि निर्वाण मिल जाएगा, आपको, आपको लिबरेशन मिल जाएगा इस जन्म मरण के बंधन से। आगे ये कहते हैं and the path leading to the cessation of suffering the noble eight fold path, यानी कि जो अष्टांग मार्ग है उस अष्टांग मार्ग से आप क्या करते हैं, आप कर्म के बंधन से मुक्त हो जाते हैं, आपको मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। It encourages practitioners, practitioners to cultivate virtues such as compassion, wisdom and mindfulness and to seek liberation from the cycle of birth, death and rebirth, जिसको हम कहते हैं संसार, ठीक है। तो इनमें क्या होता है, ये ऐसे प्रैक्टिशनर्स होते हैं, बुद्धिस्ट जो होते हैं ऐसे प्रैक्टिशनर्स होते हैं जो ऐसे विजडम वर्च्यू को ऐसे कल्टीवेट करते हैं अपने माइंड में, अपने बिहेवियर में, अपने पर्सनालिटी में, जिससे कि ये जन्म मरण के बंधन से मुक्त होकर मोक्ष को प्राप्त कर सके। सो दिस इज कॉल्ड धर्म। तो Jainism और Buddhism दोनों के जो कॉन्सेप्ट हैं अगर हम देखते हैं धर्म के, वो ऑलमोस्ट सिमिलर हैं। नेक्स्ट आगे बात करते हैं, Sikhism की बात करते हैं। हमारे देश में Sikhism भी एक धर्म है जिसको हम सिख धर्म कहते हैं, जिसके प्रवर्तक जो हैं वो गुरु नानक देव हैं। तो गुरु नानक देव के लिए धर्म का क्या मतलब है? वो ये कहते हैं religion is a way of life that revolves around the worship of God, यानी कि जो religion है Sikhism के लिए वो भी अपने आप में एक वे ऑफ लाइफ है, वो भी जीवन जीने का एक तरीका ही है, लेकिन इसमें जो सेंट्रल पॉइंट है वो क्या है कि ईश्वर की आप पूजा करें, ठीक है। ये ईश्वर की पूजा पे सबसे ज्यादा जोर देते हैं, लेकिन ईश्वर कौन है, ठीक है, living a virtuous and righteous existence and serving humanity. ये क्या कहते हैं कि living virtuous and righteous life. Virtuous का मतलब क्या है, सदाचार से आप अपना जीवन जिएं। ऐसा आचार जो सत है, यानी कि अच्छे आचार के साथ में, राइट कंडक्ट के साथ में आप अपने जीवन को व्यतीत करें, वर्चुअस लाइफ को जिएं और राइटियस लाइफ को जिएं। राइटियस यानी कि जो सही है उसको आप एक्सेप्ट करें, जो गलत है, गलत का मतलब जिसको सोसाइटी गलत बोलती है, जिसको धर्म में गलत कहा गया है, तो उसका आप परित्याग करें, तो जो सही है उसका अंगीकरण करें, तो उसी को धर्म कहा गया है। एंड सर्विंग ह्यूमैनिटी, और जो ह्यूमैनिटी है उसकी आप सेवा करें, यानी कि मानवता की सेवा करना एक बहुत बड़ा धर्म है। और इसीलिए आप देखते हैं कि जगह-जगह गुरुद्वारे होते हैं और गुरुद्वारों में लोगों की सेवा की जाती है। लोगों की सेवा का मतलब यह है कि भूखों को खाना मिलता है, जो जरूरतमंद है उनकी जरूरतें पूरी होती हैं, जिनको इलाज की जरूरत है उनको इलाज कराया जाता है। इस तरीके के जो इनके एक्शंस हैं, जो कार्य हैं, इससे ये क्या करते हैं, इससे मानवता की सेवा करते हैं। तो यही इनके लिए धर्म है। किसके लिए? गुरु नानक देव के लिए। In Sikhism religion is religion is views as personal and transformative journey that involves connecting with the divine and living in accordance with the teachings of the Sikh gurus. अब जो धर्म है उसका मतलब क्या है यहाँ पे, वो ये कहते हैं कि जो आपको सिख गुरुज ने जो सिखाया है, जो इनके गुरुज हैं उन्होंने जो सिखाया है उसको आपको क्या करना है, उसको आपको फॉलो करना है, उसको आपको फॉलो करना है और अपनी जो लाइफ है, पर्सनल है, ठीक है, उस पर्सनल लाइफ को क्या करना है, ट्रांसफॉर्म करना है। ठीक है, ट्रांसफॉर्म कैसे करना है, हमें एक अच्छा इंसान बनना है जिससे कि हम मानवता की सेवा कर सकें, क्योंकि इनका जो सेंट्रल टेनेट होता है वो क्या है, वो मानवता की सेवा करना ही है। तो अगर देखा जाए कि Sikhism के अकॉर्डिंग धर्म क्या है, तो इनका जो धर्म है वो है मानवता की सेवा करना, मानव जाति का कल्याण करना ही इनका धर्म है। ठीक है, as compiled in the holy scriptures known as the Guru Granth Sahib, जैसा कि इनके गुरु ग्रंथ साहिब जो कि इनका पवित्र ग्रंथ है उसमें बताया गया है कि इस तरीके से धर्म का निर्वाह करना है। Sikhism promotes the belief in one formless, omnipresent and timeless God. अगर ये गॉड की बात करते हैं, अगर हम गॉड की बात करें Sikhism में, तो ये, ये मोनिस्टिक हैं। मोनिस्टिक का मतलब ये है कि इनके लिए जो गॉड है वो एक है। ठीक है, इनके लिए जो गॉड है वो एक है और परम सत्य है, और वो कैसा है, वो ओमनीप्रेजेंट है, यानी कि हर जगह रहता है, वो वन फॉर्मलेस है, उसका कोई आकार नहीं है, ठीक है, वो निराकार है, and that is timeless God, वो समय से परे है। ठीक है, ऑफन रेफर्ड टू एज एक ओंकार द वन क्रिएटर, जिसको वो एक ओंकार के नाम से संबोधित करते हैं, which means the one creator deity. So this is all about Sikhism. अब अगर हम समझते हैं Christianity, what is religion for Christianity?
Christianity के लिए धर्म क्या है? ईसाई धर्म, ईसाइयों के लिए धर्म क्या है? For Christians religion is centred around a personal relationship with God. अगर आपका पर्सनल रिलेशन है गॉड के साथ में, जो हमारा धर्म का तीसरा वाला एलिमेंट था, कौन सा? फंक्शनल वाला, उसमें क्या है? We have to establish the relationship with God. तो ये क्या है? तो ये धर्म है। अगर हमारा पर्सनल रिलेशन है गॉड के साथ में तो ये धर्म है। और वो गॉड कौन है? जीसस क्राइस्ट है। It is a faith that encompasses beliefs, worship and moral values based on one, based on the teachings of Jesus Christ as recorded in Bible. यानी कि बाइबल में जैसा कि जीसस क्राइस्ट ने बताया है कि मेरे साथ में धर्म, मेरे साथ में अगर धर्म की स्थापना करनी है तो मेरे साथ में अपना संबंध स्थापित करो, तो वो संबंध स्थापित करना ही ईश्वर के साथ में क्या है? धर्म है, अकॉर्डिंग टू बाइबल, जिसमें हमें जीसस क्राइस्ट की जो टीचिंग्स हैं वो मिलती हैं। नेक्स्ट आगे ये क्या कहते हैं? Christianity teaches that God created the universe and sent his son Jesus Christ. यानी कि जो Christianity है वो ये कहती है कि जो गॉड है उन्होंने क्या किया, इस यूनिवर्स को रचा है। He is the creator deity, है ना। वो क्या है? वो ब्रह्मांड का रचयिता है, उसने इस यूनिवर्स को रचा है, उसने इस ब्रह्मांड को रचा है और अपने बेटे को, अपने सन यानी कि अपने बेटे जीसस क्राइस्ट को भेजा to redeem humanity from the sin, ताकि धर्म की स्थापना की जा सके, ह्यूमैनिटी को दोबारा वापस लाया जा सके पाप, पाप से बचाकर, क्योंकि पाप के मुंह में सारी चीजें जा रही थी, ठीक है, पाप के गाल में सब कुछ समा रहा था, तो इसलिए पाप से बचाने के लिए मानवता को जो जीसस क्राइस्ट थे, जो गॉड ने अपने सन को भेजा यानी कि जीसस क्राइस्ट को भेजा ताकि वो मानवता को पाप से बचाकर क्या करे, उसको धर्म का मार्ग दिखा सके, ठीक है, और सिन एंड ऑफर सेल्वेशन, और जो उनको मुक्ति का मार्ग जो है वो प्रशस्त कर सके, ताकि उनको धर्म की शिक्षा मिले और वो पाप के मार्ग से हटकर पुण्य के मार्ग पर आए, अच्छे अच्छे काम करें और वो क्या करें, वो मोक्ष की प्राप्ति कर सके। Christians believe in the Holy Trinity, which is the belief in one God who exists in three persons. ठीक है, यानी कि जो क्रिश्चियंस हैं वो क्या करते हैं, वो बिलीव करते हैं गॉड को, ठीक है, गॉड में बिलीव करते हैं कैसे, ठीक है। Christians believe in the Holy Trinity, ये होली ट्रिनिटी में विश्वास करते हैं। इसका क्या मतलब है? Which is the believe in one God who exist in three persons, और यानी कि जो ईश्वर है वो तीन लोगों में रहता है। वो तीन लोग कौन है? God the Father, God the Son Jesus Christ and God the world. ठीक है, तो इस तरीके से जो Christianity है वो किसके ऊपर बेस्ड है? वो worship of God that is Jesus Christ, कि जीसस क्राइस्ट ने जो आपको बताया है उसको आप फॉलो करें और वही जो है वो धर्म है।
जीसस क्राइस्ट ने जो कुछ भी बताया है अपनी बाइबल के थ्रू, जो कि बाइबल में लिखा है, उसको अगर हम फॉलो करते हैं तो हम क्या करते हैं, धर्म को अपनाते हैं और यही धर्म है। This is all about Christianity. Next आगे हम बात करते हैं Islam की। तो Islam के अकॉर्डिंग जो है धर्म क्या है, Islam के अकॉर्डिंग जो है religion क्या है, क्योंकि हमारे देश में अगर हम बात करते हैं भारत की, तो काफी सारे लोग मुस्लिम हैं जिन्होंने Islam को, जो Islam को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो Islam में धर्म का क्या मतलब है? The philosophy of religion in Islam refers to the intellectual inquiry and rational explanation of theological and metaphysical aspects of the Islamic faith. Islamic faith के जो मेटाफिजिकल एस्पेक्ट्स हैं वो क्या हैं, इन सारी चीजों की इंक्वायरी करना ही क्या है, इन सारी चीजों की इंक्वायरी करना ही religion है, यानी कि धर्म है। It seeks to deepen understanding, provide logical arguments, ठीक है, ये लॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स को क्या करते हैं, ये सीक करते हैं, and address philosophical questions related to God, और कुछ गॉड से रिलेटेड जो फिलोसॉफिकल क्वेश्चंस हैं उनको करते हैं, उनकी उसका एग्जिस्टेंस क्या है, उसकी नॉलेज क्या है, उसकी मोरालिटी क्या है, and the nature of reality within the context of Islamic belief. Islamic belief के अंदर जो ट्रू नेचर ऑफ रियलिटी क्या है उसको स्टडी करना ही क्या है, धर्म है। उसके, उसके बारे में इंक्वायरी करना, उसको जानना ही क्या है, धर्म है। Tawhid monotheism, the belief in one oneness of God, Allah, there is nothing but Allah, और कुछ भी नहीं है, सिर्फ अल्लाह है, ऐसा इनका मोनोथीस्टिक बिलीफ है। मोनोथीज्म का मतलब क्या होता है कि that there is only one God, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि जो Islam है वो कैसा है, वो मोनोथीस्टिक religion है जो कि एक ईश्वर में विश्वास करता है जिसको वो अल्लाह बोलते हैं। Is the central principle of Islam, और यही Islam का सेंट्रल प्रिंसिपल है जिसको वो बार-बार रिपीट करते हैं। Islamic philosophy explores the concept of God's existence. ये इस्लामिक फिलोसफी जो है वो ईश्वर के एग्जिस्टेंस को एक्सप्लोर करने की कोशिश करती है, उसके एट्रीब्यूट्स क्या हैं, उसकी रिलेशनशिप क्या है विद द वर्ल्ड। यानी कि जो Islam धर्म है, अगर Islam religion की बात करते हैं तो वो क्या है, वो it is the philosophical inquiry of God and its relationship with the world. और इसके अलावा वो मोनोथीस्ट भी हैं, यानी कि वो सिर्फ एक भगवान में विश्वास करते हैं, यानी कि उनके लिए जो गॉड है वो कैसा है, वो मोनिस्टिक है, यानी कि वो एक ही ईश्वर में विश्वास करते हैं जिसको वो अल्लाह बोलते हैं। So this is all about religion. तो आज की क्लास में, इस वीडियो में हमने ये देखा कि धर्म क्या है, धर्म को जाना, अलग-अलग धर्म धर्म की क्या परिभाषा देते हैं। तो अगर हम सभी में कॉमन अगर कुछ देखते हैं तो सभी धर्म जो है वो राइचियसनेस की बात करते हैं, सभी वर्च्यूज की बात करते हैं, सभी एथिक्स की बात करते हैं, सभी मॉरल्स की बात करते हैं। सभी कहते हैं कि हमें एक अच्छा इंसान बनना चाहिए, क्योंकि जब हम पैदा होते हैं तो हम इंसान ही कहाँ होते हैं, हम तो पशु पशु की भांति होते हैं, हमारे अंदर कोई भी मॉरल कंडक्ट नहीं होता। जब हम इस धरती पर आते हैं, इस दुनिया में आते हैं, तो हम क्या करते हैं, तब हम हम अपने परिवार के माध्यम से, अपने समाज के माध्यम से हमारे अंदर जो मॉरल कोड है वो डाला जाता है, और ये मॉरल सिखाने का काम जो है ये धर्म करता है। किसी ना किसी धर्म को हम अपनाते हैं और वो जो धर्म है वो हमें क्या बनाता है, वो हमें मॉरल बीइंग बनाता है, वो हमें नैतिक व्यवहार करना सिखाता है, नीतिगत व्यवहार कैसे किया जाए कि दूसरों को हार्म नहीं करना है, अपने सेल्वेशन के लिए, अपने लिबरेशन के लिए प्रयास तो करना है, लेकिन उसमें किसी और का कोई लॉस हो ऐसा कोई भी काम नहीं करना है। यानी कि हमें जो कुछ भी करना है, हमें अपनी सारी ड्यूटीज भी निभानी है, हमें हमारे जो कर्तव्य हैं उनका पालन करना है, लेकिन इन सारी चीज़ों को करने के लिए हमें कोई भी अनएथिकल तरीका नहीं अपनाना है। दिस इज ऑल अबाउट धर्म और रिलीजन। सभी धर्मों में यही कहा गया है। So this is all about dharma. I hope I made it clear. ठीक है, तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में, किसी अच्छे और अच्छे से इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। तो आज के क्लास में इतना ही। Thank you so much for joining my class. Have a good day, good luck.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।